दस्वी कक्षा पासकर एक छोटे कद का सुडॉल्स शरीड लिये छात्र अपने श्रेत्र के सांसत के पास फीस माफ करवाने की अरजी लगाने जाता है लेकिन सांसत का रवया उसकी कोई इजट नहीं करता और उसे दुतकार कर भगा दिया जाता है अपमान और क्रोध का घू केट विधायक सांसत ग्री मंत्री जैसे बरिपत जोड लेता है अब साट साल बाद आज यहीं लड़का उनासी साल की उम्र में अपने सियासी कद से सभी को दंग कर देता है यहीं वह लड़का है जो अयोध्या में भाजपा को हार का स्वात चका कर पूरे देश को चौका दिया है जी हां हम बात कर रहें हैं आयोध्या की फैजबाद लोकसभा सीट से यहीं सका के पृत्याश्री अबधीश्प्रसाद की अबधीश्प्रसाद ने अयोध्या में भाजपा के पृत्यासी लल्लु सिंग को 54,000 वोटों से मात दे कर यहां से नवनिर्वाचित सांसत बने हैं 89 साल के अवधेश प्रसाद अपने सियासी करियर में 9 बार विधायक 6 बार मंत्री रह चुके हैं अवधेश प्रसाद भले ही देश भड की नजरों में 2024 का चुनावत जीत कर आए हैं लेकिन उनका सियासी सफर काफी इंस्पिरेशनल रहा है 31 जुलाई 1945 को सुरवारी गाउं के एक साधारन किसान परिवार में जन में अवधेश प्रसाद स्कूल के दिनों से ही सियासत में दिलचस्पी रखते हैं लाल टोपी सफेद कुर्ता गले में गमचा और छोटा कत उनकी गहरी और दूरदर्सी प्रसनालिटी की गवाही देता ह अवधेश प्रसाद ने हाली में दिये एक इंटर्व्यू में बताया कि स्कूल के दिनों से ही राजनीती में आना चाहता था स्कूल खत्म करने के बाद अवधेश प्रसाद ने 1968 में लौकी पढ़ाई पूरी की और राजनीती में सक्रिये हो गए वकिल बनने के बाद अवधेश ने वकालत का काम शुरू कर दिया वकालत के साथ ही राजनीती में भी लगे रहे साल 1974 में अवधेश प्रसाद ने पहली बार चुनाओ लड़ा लेकिन पहले ही चुनाओ में अवधेश प्रसाद को 324 वोटों से हार का सामना करना परा इसके अगले साल 1975 में ही अवधेश प्रसाद भी जेल में दिन काटते रहे BBC हिंदी को दिये इंटर्व्यू में अवधेश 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 के दिनों का एक किस्सा वताते है मैं आपातकाल की दिनों में जेल में बन था, इसी दौरान मेरी मा का निधन हो गया, मा के शब को चार दिनों तक घर पर रखा गया, लेकिन मैं जेल में होने के कारण मा के अंतिम संसकार में हिस्सान नहीं ले पाया, असबाद का मलाल मुझे ताउम्र रहा और आज भी है, 1977 में आयोध्या की सोहवाल विधासबा सीट से विधायकी का चुनाव लड़ा इस बार अब्धेश की किस्मत चमकियों और चीत कर विधायक बन गए इसके बाद फिर कभी अब्धेश ने यहां से हार का स्वात नहीं चका नौ बार इसी सीट से विधायक रहने वाले अब्धे अब्धेश प्रसाद के नाम को ना केवल उत्तरप्रदेश बलकि पूरे देश में विशेश स्वार पर जाना जा रहा है अब देश प्रसाद की अब तक की स्यासी यात्रा काफी प्रेणा दायक रही है